क्यों चौंक गए ना मुझे चांद पर देखकर? दरअसल आजकल fake news की संख्या बढ़ती ही जा रही है। fake news आग की तरह फैल रही है और यह फैलते हुए चांद तक भी पहुंच सकती है। इसलिए देखिए ना, आज मैं इन फेक खबरों को ढूंढते हुए चांद पर पहुंच गया हूं।
अबे चांद पे है मैं।
नमस्कार, मैं हूं जयेश और आप देख रहे हैं हमारा Weekly Show pamphlet Pardafash, जिसमें हम आपके सामने लेकर आते हैं हर हफ्ते के पांच मुख्य fake news, जिनका हम करते हैं फिर पर्दाफाश। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बड़ी खबर चांद से ही जुड़ी है। सबसे पहले तो आप सभी देशवासियों को बहुत बहुत बधाई और प्रकाश राज जैसे लोगों को पहुंचे हमारी लानतें। दरअसल प्रकाश राज ने सफल लैंडिंग से पहले मोदी सरकार को ट्रोल करने के लिए ये कार्टून पोस्ट किया था। ये उनकी फ्रस्ट्रेशन थी। लेकिन हुआ क्या, सफल लैंडिंग हुई, फिर लोगों ने जमकर प्रकाश राज की खिंचाई की और बाद में सफाई देते हुए वो ये पुराना एक मलयाली कार्टून ट्वीट करते हैं कि अरे अरे मेरा तो वो मतलब ही नहीं था।
को भारी मिस्टेक हो गया सर, एकदम बलंडर हो गया।
हालांकि प्रकाश राज अकेले ऐसे दुखी इंसान नहीं हैं। इसी जमात के अगले साथी हैं शहंशाह the print Shekhar Gupta. The print में बताया जाता है कि विज्ञान जो भारत में आया है उसका श्रेय मुगलों को जाता है। मतलब वाह गुप्ता जी वाह, गजब टोपी पहना रहे हैं आप।
गजब टोपीबाज आदमी हो।
मुगलों को लेकर तो भारत में ऐसा है कि होली दिवाली मुगल लाए, आइसक्रीम इमरती मुगल लाए और अब पेशे खिदमत है कि विज्ञान भी मुगल लाए। जिस टाइम पीरियड में भारत पर मुगल राज कर रहे थे, इसी दौरान यूरोप में रोज नए नए आविष्कार हो रहे थे। यूरोप टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप, बैरोमीटर जैसे आविष्कार कर रहा था और मुगल क्या कर रहे थे?
बदल बदल बदल।
अनारकली को नचवा रहे थे।
प्यार किया तो डरना क्या, जब प्यार किया तो डरना।
वैसे जो ये लेख लिखने वाले लोग हैं और इन्हें छापने वाले जो लोग हैं, सच्चाई तो ये भी जानते हैं, बस स्वीकार करने में थोड़ा झिझकते हैं। और हाँ, ये दिक्कत अब और बड़ी होगी। इसरो चीफ ने भी कहा है कि विज्ञान के सिद्धांत वेदों से आए हैं। अलजेब्रा से लेकर यूनिवर्स तक सभी सब्जेक्ट्स में यूरोप के वैज्ञानिकों ने हमारी नकल की है। उन्होंने कहा, संस्कृत में वैज्ञानिकों के योगदान को भारतीय संस्कृति की हजारों साल की यात्रा से समझा जा सकता है। दरअसल ये जमात मनोज कुमार के गानों पर विश्वास करने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन यही बात इसरो चीफ कहें तो इन्हें तकलीफ हो जाती है।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
खैर आगे बढ़ते हैं, ठीक वैसे ही जैसे देश बढ़ रहा है और देश के प्रधानमंत्री बढ़ रहे हैं।
क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
इस हफ्ते प्रधानमंत्री पहुंचे थे साउथ अफ्रीका, जहां ब्रिक्स समिट का आयोजन किया गया था। दावा किया गया है कि प्रधानमंत्री मोदी जब एयरपोर्ट पहुंचे तो वहां कोई छोटा मंत्री उनके स्वागत में एयरपोर्ट पर आया। pm modi एकदम गुस्सा गए, वो प्लेन से उतरे ही नहीं।
जब दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति ने उपराष्ट्रपति को एयरपोर्ट भेजा तो प्रधानमंत्री मोदी प्लेन से नीचे उतरे। यह अफवाह साउथ अफ्रीका के अखबार डेली मैवरिक ने फैलाई। भारत में भी एक बड़े वर्ग ने बड़ी खुशी के साथ इसको लेकर बड़े बड़े ट्वीट किए। सो कॉल्ड फैक्ट चेकर ने भी इस अफवाह को बढ़ाने का पूरा काम किया। लेकिन अब इस पूरे विवाद पर साउथ अफ्रीका सरकार का बयान सामने आया है। उसके मुताबिक ये रिपोर्ट पूरी तरह से झूठ है। उपराष्ट्रपति ने प्लान के हिसाब से pm modi का सम्मान किया। उन्हें पहले से ही पता था कि भारतीय प्रधानमंत्री आ रहे हैं और उनका स्वागत करेंगे। वो pm modi के लैंड करने से काफ़ी पहले ही वहां पहुंच गए थे, उन्हें अचानक नहीं भेजा गया। लीजिए, हो गया ना पर्दाफाश। ऐसा ही पर्दाफाश रंगा सियार का भी हुआ था। आपने रंगा सियार की कहानी तो सुनी होगी, जो नीला रंग लगाकर जंगल का राजा बन जाता है, लेकिन जब रात को सियार हूं हूं करते हैं तो वो भी जन्मजात स्वभाव के कारण हूं करने लगता है और फिर क्या हो जाता है, फिर वही वो पकड़ा जाता है। ऐसा ही एक जन्मजात स्वभाव है साकेत गोखले का। स्वभाव है fake news फैलाने का। राज्यसभा सांसद बन चुके हैं लेकिन आदत उनकी गई नहीं। उन्होंने Twitter पर एक खबर शेयर की। खबर यह है कि जी ट्वेंटी के लिए भारत सरकार पचास ऐसी ऑडी कार खरीद रही है जिसकी कीमत चार सौ करोड़ है। चूंकि यह सरासर झूठ था तो भारत सरकार तुरंत हरकत में आई और पी आई बी ने फैक्ट चेक कर इस खबर पर लगाया fake news का ठप्पा। अगली खबर पर आते हैं जो आपकी और हमारी पसंदीदा खबर है, क्योंकि इसमें है पूरा एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट एंटर नहीं मतलब Rahul Gandhi।
Sorry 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 sorry.
Rahul Gandhi जहां जाते हैं वहां कुछ न कुछ देश के ऑपोजिट ही कहते हैं। rahul gandhi लद्दाख यात्रा पर थे, जहां उन्होंने कहा कि चीन हमारे सीमा में घुस आया है। rahul gandhi कई बार ये बात कह चुके हैं, उनके लिए सामान्य है, लेकिन देश के लिए और विश्व में जो इसका संदेश जाता है वह बड़ा है और बेहद गंभीर है। लेकिन राहुल जी से ऐसी समझदारी की अपेक्षा करना गुनाह ही है।
बात तो सही है। <laughs>
rahul gandhi के इस झूठ का पर्दाफाश किया कंचन ने। कंचन पेशे से बाइकर हैं और वह भी लद्दाख की यात्रा पर थी। कंचन ने ट्वीट कर कहा, rahul gandhi ये क्यों नहीं बता रहे हैं कि चीनी सैनिकों ने एग्जैक्टली किस जगह पर घुसपैठ की है, क्योंकि मैं जब लद्दाख की बॉर्डर पर थी तो उसी पेंगोंग झील के पीछे आखिरी गांव पोरभांग से करीब चौवन किलोमीटर और आगे तक गई। सड़क के चौड़ीकरण का कार्य चल रहा था। रास्ते में बिहार, यू पी, झारखंड, पंजाब, तमिलनाडु, असम समेत कई राज्यों के आर्मी और I T B P के फौजी भाई मिले, पर एक चीनी न मिला। कंचन ने लिखा है, लद्दाख बॉर्डर यात्रा के दौरान आखिरी छोर तक गई, जहां महज पच्चीस तीस मीटर की दूरी पर चीनी आर्मी के सैनिक गश्त कर रहे थे। हमारी हर एक जमीन सुरक्षित है, तुम्हारी तुम जानो। कंचन अट्ठारह दरों को फतह करने वाली पहली महिला बाइकर हैं और rahul gandhi की क्या उपलब्धि है ये हम बताते हैं। हमारे हिसाब से rahul gandhi तिरपन वर्ष की उम्र में उनके समर्थकों का उनको युवा मानना ही उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि है। आज के लिए इस शो में इतना ही। fake news से बचिए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और अपने वीकेंड के मजे लीजिए।